सबसे स्थर्वों पर ही क्या होना चाहिए राष्ट्रहित या लोकतंत्र बिंज वाच एंड लर्न बाट जियो पॉलिटिक्स और आसका भीजित क्लिप्स सब्सक्राइब नाओ तो मैं एक सिंपल प्रश्ण पूछता हूँ कि अगर राष्ट्रही नहीं रहेगा तो लोकतंत्र का क्या करोगे आप अगर राष्ट्रही नश्ट हो जाएगा तो लोकतंत्र का क्या फाइदा है तो आजकल आजकल नहीं बहुत वर्षों से बहुत दश्कों से वेस्टर्न वर अगर आप authoritarian देश को देखेंगे, जो जहां पर dictatorship है, जैसे कि China, यह North Korea, तो वहां पर one party rule है, right? चाइना में एक ही party है, एक ही political party allowed है, Chinese Communist Party, one party rule, dictatorship, North Korea में भी one party rule है, one family rule है, और बहुत सारी इसे जगाए हैं, जैसे कि क्यूबा, जहां पर one party rule है, cold war के समय में, USSR में भी one party rule था, Communist Party का, right? तो यह सब authoritarian देश है, यह सब dictatorship है, जहां पर one party rule है, और one party rule का अगर आप एक step उपर जाएंगे, तो two party rule आता है, तो इसका सबसे famous उदारन है United States, जो एक two party regime है, two party state, इसको आप democracy कहते हैं, आपको दो यह option दे जाते हैं, बारत को देखिए, कितनी सारी political parties है, बहुत सारी local regional parties है, बहुत सारी national parties है, इसको कहते है vibrant democracy, vibrant लोक तंत्र, US में हर चीज को दो partyों में fit करना पड़ता है हमें, तो मैं United States को एक proper democracy नहीं मानता हूँ, यह भी एक authoritarian state है, जो दिखता नहीं है अधिकतर लोगों को, और यह लोग democracy, democracy का नारा लगाते रहते हैं हर जिगा है, और यह democratic, democracies का rankings भी issue करते हैं, या तो US करता है, या फिर उनके कुछ puppet states issue करते हैं, और भारत को बहुत नीचला स्तर दिखाते हैं इसमें, इन सारे चीजों के बारे में, इन सब चीजों को seriously लेना नहीं है, हमें अपने राष्टर कर निर्मान करना है, सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि राष्टर कर निर्मान हो, राष्टर prosperous हो, तो राष्टर को मजबूत बनाना है, राष्टर को powerful बनाना है, economically और militarily, यह सबसे महत्वपूर्ण बात है, और भारत में democracy है ही, तो प्रश्ण क्यों उठता है कि democracy important है या नि, democracy है भारत में, लोग तंदर भारत से ही निकला है, भारत यह संस्कृति से निकला है, जो ग्रीस, यह लोग कहते हैं कि ग्रीस से democracy निकली थी, अरे आप जड़ा देखिये, ग्रीस में किस प्रकार की democracy थी, सिर्फ पुरुष वोट कर सकते थे, और सिर्फ rich males, land-owning males, aristocracy, जो noble, nobility, noble caste जो होता है, उनके ही पुरुष वोट कर सकते थे, और उस सब्यता में, ग्रीस में, बहुत सारे slaves थे, गुलाम थे, जिस सब्यता में आपके गुलामी चलते हैं, उसका आप democracy कैसे कह सकते हैं, भारत में कभी यह नहीं था, और ग्रीस का जन्म हुआ, उससे कही हजार वर्ष पहले भारत में लोक तंतर था, तो भारत को जो क्रिटिसाज करते हैं, वो आपको essentially mislead करना जाते हैं, और आप उनकी बात मत सुनिये, भारत में काफी अच्छी vibrant democracy है, आज अगर आप global standards को देखेंगे, तो भारत की democracy के standards काफी अच्छे हैं, तो यह बात है, लेकिन अगर आप दो choice देंगे, कि राष्ट्रहित को हम उपर रखें, डिमोक्रासी को उपर रखें, तो मैं हमेशा राष्ट्रहित को ही उपर रखूँगा.